Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक story लेके आई हूँ, मॉरल बेस्ड story है। इसका टाइटल है The Secret Verse. वर्स का मतलब होता है कविता। वैसे वर्स का एग्जैक्ट मीनिंग होता है, जैसे हम कविता पढ़ते हैं उसमें अलग-अलग छंद होते हैं, तो हर एक छंद को हम बोलेंगे वर्स। जैसे इंग्लिश में पोएम पढ़ेंगे तो उसके अलग-अलग स्टैंजा होते हैं, तो हर एक स्टैंजा को कहते हैं हम वर्स। यहाँ पे मैंने इसका कविता मीनिंग लिखा है, तो आप कविता ही जान लीजिए। सीक्रेट गुप्त, ये तो नाउन है वर्स, और उसको डिस्क्राइब कर रहा है सीक्रेट, गुप्त एडजेक्टिव है ये। The Secret Verse, इसके बारे में, गुप्त कविता, इसके बारे में हम story पढ़ते हैं। Once a sage had bright and eager disciples. Disciples, bright उज्जवल, जो पढ़ने लिखने में बहुत अच्छे हैं, और ईगर उत्सुक है, हर कुछ जानने के लिए बहुत ही उत्सुक है, और डिसाइपल का मतलब होता है शिष्य। सेज मीन्स ऋषि, और हैड का मतलब है होना। तो एक बार एक ऋषि के पास थे, हैड है पास्ट टेंस का है ये हेल्पिंग वर्ब, उसके पास थे उज्जवल और उत्सुक शिष्य। ये वाला जो सेंटेंस है पास्ट में है, और ये जो नाउन है इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं एडजेक्टिव्स ब्राइट, ईगर। जो डिसाइपल्स थे वो ब्राइट थे, ईगर थे। He taught them everything except, except a special verse to bring the dead back to life. He pronoun है सेज के लिए कि ऋषि ने उन्हें पढ़ाया। टीच का सेकंड फॉर्म है टॉट, टीच पढ़ाना, टॉट पढ़ाया, तो उसने, ऋषि ने उनको पढ़ाया, उन लोगों को जो उनके डिसाइपल्स हैं, सब कुछ, बस एक चीज छोड़कर। ये जो है एक्सेप्ट, इसका मतलब होता है को छोड़कर, मतलब एक चीज छोड़कर बाकी चीजें उसने पढ़ाई। और एक इसी से मिलता जुलता वर्ड है एक्सपेक्ट, उसको बोलते हैं आशा करना किसी चीज की, एक्सपेक्टेशंस रखना, वो एक्सपेक्ट होता है। और ये हो गया एक्सेप्ट, छोड़कर, एक स्पेशल वर्ड मतलब एक स्पेशल कविता को छोड़कर, एक खास कविता को छोड़कर, जिससे कि टू ब्रिंग, जो कि मरे हुए लोगों को वापस लाइफ दे देता था, मतलब वापस जिंदगी दे देता था। ये वाली जो वर्स थी, ये जो कविता थी, इसको छोड़कर सब कुछ उन्होंने सिखा दिया अपने शिष्यों को। नोइंग इट्स पोटेंशियल डेंजर, ये जानते हुए, इट्स, यहाँ पे जो ये प्रोनाउन है पर्सनल प्रोनाउन, ये यूज किया गया है स्पेशल वर्स के लिए, इट्स पोटेंशियल डेंजर, ठीक है। तो ये देखिए स्पेशल वर्स से जो हो सकता था संभावित खतरा, पोटेंशियल का मतलब होता है संभावित की संभावना है, खतरे में डाल सकती है कभी ना कभी किसी को भी। तो डेंजर नाउन है, नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है पोटेंशियल, संभावित।
Reluctantly he shared it with his cleverest disciple. Reluctantly means अनिच्छा से, मतलब उनकी इच्छा तो नहीं थी, तो रिलक्टेंटली ये एडवर्ब है, अनिच्छा से, बिना इच्छा के उन्होंने शेयर किया, उन्होंने बांटा उसी कविता को या उस कविता के बारे में बता दिया, विद हिज क्लेवरेस्ट डिसाइपल। तो यहाँ पे देखिए जो क्लेवर है एडजेक्टिव, उसकी थर्ड डिग्री लगी है। एक होता है एडजेक्टिव में पॉजिटिव डिग्री, फिर होता है कंपैरेटिव और थर्ड होता है सुपरलेटिव। सुपरलेटिव मतलब सबसे ज्यादा, तो सबसे क्लेवर जो था, सबसे चतुर उनका शिष्य था, उससे उन्होंने वो शेयर कर ली वो वाली कविता। वार्निंग अगेंस्ट मिसयूज, और वार्न किया मतलब कि उसको चेतावनी भी दी, अगेंस्ट मीन्स खिलाफ, मिसयूज उसका बुरा प्रयोग ना करे वो। तो उन्होंने अनिच्छा से शेयर तो कर दिया उस कविता को अपने सबसे चतुर शिष्य के साथ, लेकिन उसको दुरुपयोग करने के खिलाफ उसको चेतावनी दी कि उसका उपयोग वो सही से करे, अदरवाइज ना करे। During their journey the clever disciple found a dead tiger. तो अब क्या है, शिष्य जब मिल के ड्यूरिंग देयर जर्नी, अपनी जर्नी में निकले, कहीं यात्रा पे निकले, द क्लेवर डिसाइपल, तो अब ये जो क्लेवर डिसाइपल था उसी की बात हो रही है, जो चतुर शिष्य था, उसको दिखा, फाउंड उसने उसको दिखा डेड टाइगर, मरा हुआ tiger, and boasted of his knowledge. अब ये जो डिसाइपल है इसको तो पता था कि भाई मरी हुई चीजों को कैसे वापस लाइफ में, लाइफ ले आनी है उसमें, तो उन्होंने बोस्ट करना शुरू किया। बोस्टेड मीन्स शेखी बघारना या डींगे मारना, अपने ऊपर घमंड करना। बोस्ट करना शुरू किया अपने ज्ञान के लिए कि मेरे में इतना ज्ञान है, मैं ऐसा वैसा कर सकता हूँ। तो उसने फर्स्ट टाइम अपने साथियों को भी बता दिया, इग्नोरिंग वार्निंग्स। तो जो उसके साथी थे कम से कम उनमें इतना दिमाग था कि वो उसको वार्न कर रहे थे, चेतावनी दे रहे थे कि मत करो ऐसा, टाइगर को वापस लाइफ में मत दो, लाइफ मत दो। इग्नोर कर रहे थे, अनदेखा कर रहे थे। ही रिसाइटेड द वर्स, तो लेकिन जो वो शिष्य था सबसे क्लेवर, रिसाइटेड, उसने रिसाइट करना शुरू किया, गाना शुरू किया उस कविता को, बट और वो टाइगर है वो जिंदा हो गया, उसमें लाइफ आ गई, but the tiger attacked him, और उसी टाइगर ने उसी शिष्य को अटैक कर दिया, उस पर हमला कर दिया, proving the danger of his vanity. और खतरा जब उसने उस पर अटैक कर दिया तो उसने प्रूव कर दिया, साबित कर दिया कि जो उसका घमंड था उसमें कितना खतरा था। अब तो हो चुका है उसके ऊपर अटैक, घायल भी हो चुका है, तो proving the danger of his vanity, जिससे कि प्रूव हो गया, साबित हो गया कि घमंड पे कितना खतरा है, घमंड करने का फल भी कुछ अच्छा नहीं मिलता है। The other disciples watched in horror, बाकी जो शिष्य थे वो देखते रहे, वॉच्ड पास्ट में है ये वाला वर्ब वॉच का वॉच्ड देखा उन्होंने हॉरर मतलब घबराते हुए फ्रॉम अ ट्री क्योंकि वो लोग सारे पेड़ में उन्होंने शरण ले ली थी, पेड़ के ऊपर चढ़ गए थे तो उसी पेड़ से उन्होंने डरते हुए ये सब सीन देखा अपने आगे। After the tiger left after मतलब कि जब टाइगर वहाँ से चला गया, उसके बाद they retrieve the body retrieve का मतलब है फिर से प्राप्त करना। अब जो भी उन दोनों के बीच में ये अटैक हुआ तो उसमें बॉडी कहीं रख दी होगी टाइगर ने तो उसको रिट्रीव मीन्स फिर से प्राप्त किया द बॉडी शिष्य की body and return to the sage और वो ले गए और वापस किया उन्होंने अपने ऋषि को। ऋषि के पास ले गए अपने फ्रेंड की body who revive the disciple अब यहाँ हु जो है वो सेज के लिए यूज़ किया गया है कि जो ये ऋषि थे, उन्होंने रिवाइव फिर से जान डाली डिसाइपल की बॉडी में, क्योंकि दो ही लोगों को अभी तक ये गुप्त कविता का रहस्य पता था, एक तो ऋषि को और एक उनके सबसे चतुर डिसाइपल को, शिष्य को। And imparted the verse to all अब जब ये किस्सा हो गया तो उसके बाद गुरु ने क्या किया? इम्पार्टेड मीन्स ज्ञान प्रदान किया या इसके बारे में नॉलेज दी, ये वाले वर्स के बारे में कविता की नॉलेज दी टू ऑल सब शिष्यों को। Emphasizing the importance of using knowledge wisely for good emphasizing means ज़ोर देते हुए इंपॉर्टेंस महत्व यूजिंग कि हमको प्रयोग करना चाहिए अपने ज्ञान का समझदार तरीके से या समझदारी से फॉर गुड ये जो है फ्रेज इसका मतलब होता है फॉर एवर हमेशा के लिए फॉर गुड जैसे अगर हम सेंटेंस में बोले he has left the city for good मतलब उसने ये शहर हमेशा के लिए छोड़ दिया है तो फॉर गुड का मतलब हुआ हमेशा के लिए। अब एक बार इसको यहाँ से पढ़ेंगे। After the tiger left they revive the body and return to the sage who revive the disciple and imparted the verse to all सब लोगों को उन्होंने इस कविता का ज्ञान दिया। ये ज़ोर देते हुए कि हमारे जो ज्ञान होता है, हमें जितनी भी समझ होती है, समझदारी से उसका प्रयोग करना चाहिए, उसका बहुत महत्व बताया उन्होंने और हमेशा के लिए ये करना चाहिए। हमेशा जितनी नॉलेज है हमको, उसका समझदारी से प्रयोग करना चाहिए। अदरवाइज़ हो सकता है कि हम मुसीबत में फंस जाए अगर हम अपनी नॉलेज का घमंड करने लग जाए। तो वही हमने इस स्टोरी में आज सीखा है दैट घमंड का फल बुरा ही होता है। सो फ्रेंड्स आपने इतने सारे न्यू वर्ड्स ये छोटी सी स्टोरी से सीखे हैं पोटेंशियल संभावित रिवाइव फिर से होश में लाना रिट्रीव फिर से प्राप्त करना और रिलक्टेंट मतलब अनिच्छा से, इच्छा नहीं होती डिसाइपल्स होते हैं, शिष्य इम्पार्ट मीन्स प्रदान करना वैनिटी हो गया घमंड एक्सेप्ट मतलब एक चीज़ के को छोड़कर और एम्फेसाइज हो गया ज़ोर देते हुए। तो इस तरीके से जब आप स्टोरी पढ़ते हो तो साथ साथ जो भी न्यू वर्ड्स होते हैं वो आप अपनी डायरी में मेंटेन करके रख सकते हैं सो that आपको इजीली वो बात तक हमेशा के लिए फॉर गुड याद रहे।
So that you remember them for good, हमेशा के लिए आपको याद रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये story पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.